इस वक्त की बड़ी खबर सामने आरी है पारस गुट को एक और जटका लग सकता है एक और सांसद पहुँचे हैं चिराख के घर तो मेहभू वाली कैसर पहुँचे हैं चिराख के घर खगड़िया से RLJP सांसद है कैसर चिराख पासमान से मुलकात लगतार जारी है सांसद व बड़ी खबार आ रही है जहां पारस गुट को एक और ढटका लग सकता है एक और सांसद चुराज पास्वान के घर पहुँचे हैं महबूब अली कैसर चुराज पास्वान से मिलने उनके घर पहुँचे हैं आपको ये भी बता दे कि खगडिया से आरेल जेपी के सांसद है क और इसके साथ ही वीना देवी भी चुडाज पास्मान के घर उनसे मुलाकात करने पहुची है सांसत चंदन सिंग का बड़ा बयान अब सामने आ चुका है पारस गुट के सांसत का ये बड़ा बयान सामने आया है जोहां इंडिय अलाइंस में जाने के सवाल पर जवाब उन्होंने दिया है कहा है कि राज़नीती में दर्वाजा हमेश्वा खुला रहता है दर्वाजा कभी बंद नहीं होता ऍडिये में अभी सीटो का एलान नहीं हुआ है सीटों के एलान के बाद हम सोचेंगे कि आगे क्या करना है कल होगी RLJP संसदी ये बोट की ये बड़ी बैटर बात करते हैं RLJP के नवादा से संसद चंदन सिंग से चंदन जी कल चिराक पासवान ने पोस्ट करके एक्सपर इस बात की जनकारी दे दी और कैमरे के सामने आकर भी कहा on record सहमती बन गई है बीजेपी के साथ आप लोगों की सहमती कब तक बनेगी या संभावना बिलकुल खत्म हो गई है उनकों जिन्सों बना है उनकों मैं बढ़ाई देता हूँ वाजी में इंडिये में सब को बनना भी चाहिए और हमारी पाटिश्खार भी बात्री चाहिए कोई पहसी आ जरह पर ही नहीं पंचा है जब जारह पर पंचे रहा तो आपको जरूर अमेटे सबाव बचाया जाए गाए अपको एजान अभी नहीं हुआ होगा तो हमजों भी अपना सुखे ने उसके बिचाट कर रहा है पाटिखार चारों पर अपसे बात्री बीज़ा है इसमें खुर सखने महत्ति में ऐसे भी चारों सांसद हम बैच रहे हैं चुनाओ का समय है तो बैचा को खाएं खाएं महाने रखता है चलिए बहुत बहुत धन्यवाद तो ये थे नवादा से आरल जेपी के सांसद चंदन सिंग जो की का रहे हैं राजिनती संभावनाओं का खेल है और विकल्प खुले हैं समय पर दरवाजा लॉक होगा जो सुत्र बतार हैं उसके मुताबिक आरल जेपी को लगता है कि अध की तरफ इनके कदम बढ़ रहे हैं और उधर बाचित शुरू हो गई है जो चंदन सिंग संकेत भी दे रहे हैं कैमरामेंट शुबम के साथ अमितेश सिंग न्यूजेटीन दिल्ली और इस वीच राचि से भी बड़ी कवर साबने आ रही है जहां अमबा प्रसाद के ठिकाने पर एडी रेट का सर्च ओपरोशन में 35 लाक जब्त किये गए हैं काई डिजिटल डिवाइस भी बरामत किये गए हैं इडी की तरफ से इसके साथ ही बता दे आपको कि स्थियों के कई फर्जी स्टांप भी एडी की तरफ से जब्त किये गए हैं तो लेवी और बालू खननन के को लेकर के छापा ये पड़ा है और राची हज़ारी बाग के 20 ठिकानों पर ये छापा पड़ा है तो राची से इस वक्त की बड़ी कबर बता रहे हैं जहां अमबा प्रसाद के ठिकाने पर एडी का रेड लगातार जारी है सर्च ओपरेशन में 35 लाक जब्त किये गए है